मैं dehati master prakash yadav आज स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल prakash study में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, आज कल मेरा मोबाइल गिर गया है तो फूट गया है, तो आज बहुत ही दुख हो रहा है मुझे इस चीज़ के लिए। अब देखते हैं, थोड़ा सा टच कम काम करने लगा है, देखते हैं जैसे ही सही होगा तो आप लोगों को ऐसी ही वीडियो मिलेगी। तो थोड़ा सा दोस्तों अगर साफ न दिखा करिए तो आप लोगों को उसी वीडियो को आप को रिवीजन समझ के देख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद दोस्तों जो भी होगा, अगर अच्छा मोबाइल ले पाऊँगा तो इसके बाद हम लोग सारी चीज़ें मतलब आपको वैसे ही प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। तो आप लोग सभी लोग जानते हैं कि जो सिचुएशन होती है, अगर कोई स्टार्टिंग कोई चीज़ करते हैं तो गरीबी में आटा गीला तो हो ही जाता है। तो दोस्तों कमेंट बहुत सारे दोस्तों के आए हैं, तो जितने दोस्तों ने अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं उनको सभी को नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद, राम राम। तो इसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कमेंट करीबन बहुत सारे कमेंट आए हैं। तो कमेंट हमारे इसमें एक पेज दोस्तों, एक पेज लोगों ने कमेंट किया है। तो ये कमेंट को हम वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे। तो एक दो कमेंट मैं आपको अभी बता देता हूँ, फिर लास्ट में डिस्कस करेंगे सारे कमेंट। तो जैसे हमारे कई दोस्तों ने अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं, जैसे हमारे कृष्ण कांत ने किया है, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, लव you sir, एक दिन आप इस दुनिया के सबसे बेस्ट टीचर बनोगे, लव you sir, आपको सादर प्रणाम। तो प्रणाम सर आपको भी, और आपके इस प्यार के लिए बहुत बहुत thank you, love you सभी को, सभी को लव you जितने भी दोस्त हैं। और दोस्तों ये सारे कमेंट मैं वीडियो के लास्ट में डिस्कशन करूंगा। पहले हम देखते हैं सीरियल में जो पहले कल हमने देखा है उत्तर प्रदेश के बारे में सारी डिटेल्स जानी है। आज मैंने इम्पॉर्टेंट राज्य जो है हमारे भारत का असम, सभी लोग जानते हैं कि असम से एक न एक क्वेश्चन पूछा जाता है। कोई भी एग्जाम आप लोग दे, दे लीजिए, चाहे एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, एसएससी जीडी हो, बैंक हो, कोई भी एग्जाम हो, असम से हमारे एक या दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज दोस्तों आप लोगों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, मैं सारा चीज़ यहीं पे याद करवा दूंगा, इतनी गारंटी है, ठीक है। तो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं कि क्या है टॉपिक, कहाँ से कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। तो सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे कि असम, असम के बहुत सारे ऐसे नाम हैं कि अगर कभी-कभी दे देगा आपको असमिया दे देगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि असमिया है क्या। तो असम के हमारे अनेकों नाम हैं। एक असम होता है, और प्राचीन काल में असम का नाम प्राग ज्योतिषपुर था। क्या था? प्राग ज्योतिषपुर, जो असम का प्राचीन नाम था। फिर इसके बाद बात करें, असम को आसाम भी कहते हैं, क्या आसम भी कहते हैं, और दोस्तों इसको असमिया भी कहते हैं। अब दोस्तों असम के बारे में जानेंगे कि असम का मतलब क्या होता है, ठीक है। असम का मतलब होता है एक समतल ज़मीन। क्या?
असम के दो ए, मतलब अर्थ दिए गए हैं। एक हो जाता है असम का मतलब समतल ज़मीन, दूसरा हो जाता है असम के दो भागों में तोड़ लिया गया है असम को अस, भस्म और अस्मा। किससे दोस्तों? भस्म और अस्मा से विभाजित विभाजित किया गया है। और फिर इसे संस्कृत में बनाया गया है कि इस असम का मतलब होता है आसमान। क्या होता है दोस्तों? असम का मतलब होता है आसमान। अब इसके बाद दोस्तों जानेंगे कि असम की खोज कब हुई, असम की स्थापना कब हुई। तो दोस्तों असम की स्थापना की बात करें तो 26 जनवरी 1950 में असम की स्थापना हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? 26 जनवरी 1950 में असम की स्थापना हुई थी। इसके पहले मैंने उत्तर प्रदेश के बारे में उन्नीस सौ छप्पन बताया था, ठीक है। तो वह सारी चीज़ें आपको, जैसे मैं अब असम करवा रहा हूँ तो आप लोगों को रिलेट करके उत्तर प्रदेश के रिवीजन भी करते जाना है। तो दोस्तों अब असम के बारे में, अब असम के बारे में जानेंगे कि असम का क्षेत्रफल कितना है। तो असम का क्षेत्रफल आप लोग देख पा रहे हैं अठहत्तर हज़ार चार सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर। कितना दोस्तों असम का क्षेत्रफल है टोटल? अठहत्तर हज़ार चार सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर। अब असम पड़ता कहाँ है? अब आप लोगों के कुछ ऐसे लोग होंगे हमारे भाई जो पता नहीं होगा कि असम कहाँ है। फिलहाल सभी लोगों को पता है, जितने मेरे मुझसे जुड़े हुए हैं, इतना सारा मोहब्बत देते हैं, उन्हें सारी चीज़ें पता है। तो दोस्तों असम अब मैं यहाँ पे बना लिया हूँ, जो असम का पूर्वी मतलब भारत का हमारा पूर्वी राज्य है, जो पूर्वी राज्य है, तो पूर्वी राज्यों को मैंने यहाँ पे इतना नक्शा बना लिया है। तो असम हम लोगों का ये बीचों बीच में यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश और ये नेपाल हो जाएगा, और यहाँ के बीच में ऐसे ये असम यहाँ पे है। असम कहाँ पे है? बीच में हम लोगों का असम हो जाता है। अब इसके बाद असम के बारे में जानेंगे कि दोस्तों असम की राजधानी क्या है। तो असम की राजधानी दोस्तों क्या है, क्या है असम की राजधानी? असम की राजधानी है हमारी दिसपुर। क्या है दोस्तों? दिसपुर। असम का सबसे बड़ा जो शहर है यानी जिला है तो क्या हो जाएगा दोस्तों आपका? गुवाहाटी हो जाएगा। दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट आपको कम्युनिटी में मैं अपलोड कर देता हूं, तो उसको आप लोग देख लिया करिए अगर साफ नहीं आता है, ठीक है। तो असम का बड़ा शहर क्या गुवाहाटी हो जाएगा। असम में टोटल जिलों की संख्या कितनी है? तो टोटल जिलों की संख्या की बात करें असम में तो 35 ज़िले हैं टोटल असम में। अब इसके बाद बात करें जो विधायिका है, तो विधायिका में कितने सीटें हैं असम में? तो दोस्तों विधायिका में बात करें तो 126 सीटें हैं असम में। फिर इसी प्रकार आगे बात करें कि हम लोगों का जो लोकसभा है, तो लोकसभा में टोटल सीटों की संख्या है 14। असम में कितने दोस्तों? लोकसभा में याद ऐसे याद करते जाना है कि लोकसभा में राज्यसभा में कितने, जैसे कि मैंने बताया था 80 और 31, ठीक है, यूपी में 31 राज्यसभा में और लोकसभा में 80, ये सारी बताना था, तो ऐसे रिवाइज करते जाना है आपको। तो असम में लोकसभा में सीटें हैं 14 और राज्यसभा में असम में सीट, असम में सीटों की संख्या कितनी है लोक राज्यसभा में? 7। कितने हैं? 7। अब दोस्तों most important question, group D का तो फेवरेट क्वेश्चन है यार, रेलवे का तो फेवरेट क्वेश्चन है कि असम की जो भाषाएं हैं तो कितनी भाषाएं बोले जाती हैं, कौन कौन सी भाषाएं बोलती हैं, घूम फिर के कम से कम पचासों बार पूछा गया होगा रेलवे में। तो असम की 3 भाषाएं हैं, एक हो जाता है असमिया, एक हो जाता है बोडो और एक हो जाती है बंगाली। क्या हो जाती है? एक हो जाता है दोस्तों असमिया, दूसरी हो जाती है बोडो और तीसरी हो जाती है बंगाली।
और असमिया नाम भी है बंगाल, ये असम का। फिर इसके बाद असम को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। जो असम के भौगोलिक क्षेत्र हैं तो तीन भौगोलिक क्षेत्रों में असम को डिवाइड किया गया है गाइज। अब इसके बाद कौन कौन से हैं, तो पहला आप सभी लोग जानते हैं कि असम में हमारी एक प्रसिद्ध नदी है ब्रह्मपुत्र। क्या दोस्तों? ब्रह्मपुत्र। तो एक हो जाएगा पहला हमारा ब्रह्मपुत्र का मैदान। क्या हो जाएगा? ब्रह्मपुत्र का मैदान। फिर इसके बाद कछारी क्षेत्र का पहाड़, क्या हो जाएगा? दूसरा भाग हो जाएगा जो भौगोलिक क्षेत्र है, दूसरा भौगोलिक क्षेत्र ये हो जाएगा कछारी क्षेत्र का पहाड़। और तीसरा हो जाएगा हमारा कछारी क्षेत्र का सुरमा घाटी। क्या हो जाएगी? तीसरी हो जाएगी कछारी क्षेत्र की सुरमा घाटी और पहाड़ी क्षेत्र, और हो जाएगा ब्रह्मपुत्र का मैदान। तो आप लोगों को I hope इतना समझ में आ गया होगा। बस आप लोगों को वीडियो को दोस्तों शेयर करना है, अपना सपना पूरा करना है। सिर्फ आप लोगों के सहारे ही अपना सपना टिका हुआ है। एक लाख की फैमिली करना है आपको, आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। अब इसके बाद बात करें, हमेशा पूछा जाता है कि असम में कौन-कौन से मंदिर हैं, कौन-कौन से प्रसिद्ध स्थल हैं, कौन-कौन से प्रसिद्ध व्यक्ति हैं और वहाँ के नेशनल पार्क से रिलेटेड तो बहुत सारे असम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप सभी लोग जानते हैं, जैसे काजीरंगा। तो आज सारे नेशनल पार्क हम डिस्कस करेंगे। तो आप लोग देख पा रहे हैं जो प्रमुख स्थल हैं, तो कामाख्या का मंदिर, कामाख्या माता का जो मंदिर है तो बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है दोस्तों, हजारों बार पूछा गया है। तो ये कहाँ पड़ता है? ये असम में ही पड़ता है, असम के गुवाहाटी में पड़ता है कामाख्या माता का मंदिर। अब दूसरा प्रसिद्ध स्थल हो जाता है हमारा कारेंगधर। क्या हो जाता है? कारेंगधर हो जाता है। और फिर इसके बाद हो जाता है अहोम राजा का महल। क्या हो जाता है दोस्तों? अहोम राजा का महल। मेरा टारगेट ये है कि असम जो भी स्टेट में आपको करवा रहा हूँ तो वहाँ से कोई क्वेश्चन आपका नहीं छूटना चाहिए। तो तीसरा हो जाता है अहोम राजा का महल, फिर हो जाता है देवी का डोल, फिर जो कि शिव सागर में पड़ता है। देवी का, देवी का डोल कहाँ पड़ता है? शिव सागर में। फिर राजाओं के मैदान, ये असम में ही है, ठीक है। रंग का घर और तलातल घर, क्या दोस्तों? रंग का घर और तलातल घर ये असम में है। कलिया भोमोर सेतु, क्या दोस्तों? कलिया भोमोर सेतु ये भी असम में पड़ता है। डिब्रूगढ़ की चाय और असम की चाय ये भी प्रसिद्ध है हमारे असम में बहुत ज़्यादा, डिब्रूगढ़ की चाय और असम की चाय। और दोस्तों सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है एक सींग वाला गेंडा। क्या दोस्तों? एक सींग वाला गेंडा हमारे असम में सबसे ज़्यादा प्रचलित यानी प्रसिद्ध है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करेंगे जो प्रसिद्ध जो व्यक्ति हैं, आप सभी लोग जानते हैं कि भूपेश जो हजारिका जी हैं, इनके बारे में ऐसा कोई एग्जाम ना शेष बचा होगा जहां दोस्तों ये क्वेश्चन ना पूछा गया हो। आप सभी लोग जानते हैं कि हर एग्जाम में ये दोस्तों पूछा गया है आपका भूपेश, भूपेन हजारिका जी के बारे में। तो भूपेन हजारिका जी के बारे में बता दूं, इन्हें दोस्तों पद्म विभूषण, भारत रत्न और आपका दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, ये सारे पुरस्कार हमारे भूपेन हजारिका जी को मिला है, ठीक है। तो इसलिए ये प्रसिद्ध हो जाते हैं। और ये जितने मैंने नाम लिखा है ये सारे पुरस्कार वाले व्यक्ति हैं, ठीक है, ये बहुत ही प्रसिद्ध हैं। फिर दूसरे नंबर में हमारे हो जाते हैं जो असम के हैं वीरेंद्र भट्टाचार्य। क्या हो जाता है, पहले भूपेन हजारिका, फिर दूसरे वीरेंद्र भट्टाचार्य, फिर विष्णु प्रसाद हो जाते हैं, फिर इसके बाद ज्योति प्रकाश आंगरवाला हो जाता है। तो कौन कौन से असम के प्रसिद्ध व्यक्ति हैं दोस्तों, एक हो जाएगा भूपेश, ठीक है, क्या हो जाएगा भूपेश हजारिका, और दूसरा हो जाएगा वीरेंद्र भट्टाचार्य, और तीसरा हो जाएगा विष्णु प्रसाद, और चौथा हो जाएगा ज्योति प्रकाश आंगरवाला। अब ज्योति प्रकाश आंगरवाला से याद कर लेना है आपको कि आप लोग पढ़ रहे हैं dehati master prakash yadav से, तो आप लोगों को प्रकाश से याद कर लेना है प्रकाश आंगरवाला, और विष्णु से विष्णु भगवान से रिलेट कर लेना है कि हमारे विष्णु भगवान, ठीक है। और फिर इसके बाद वीरेंद्र भट्टा और भूपेन हजारिका आप लोगों को याद ही होगा क्योंकि ये बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है। अब इसके बाद दोस्तों बात करें जो हमारे नेशनल पार्क हैं, क्या दोस्तों नेशनल पार्क हैं, आप सभी लोग जानते हैं कि नेशनल पार्क से बहुत क्वेश्चन पूछे जाता है भाई। ये एनटीपीसी स्टेज फर्स्ट में कई बार पूछा गया है कि कौन सा असम का नेशनल पार्क नहीं है। तो मैंने सारे असम के नेशनल पार्क लिख लिए हैं। थोड़ा सा दोस्तों जुकाम भी मुझे हो गई है तो तबीयत थोड़ा सा डाउन है, लेकिन फिर भी आप लोगों के इस प्यार और मोहब्बत से इतने अच्छे अच्छे कमेंट आप लोगों के आते हैं कि दिल नहीं मानता है वीडियो बनाने के लिए। आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाता हूं, मैं चाहे जितना बीमार हो जाऊं लेकिन आप लोगों के लिए वीडियो मैं ज़रूर बनाऊँगा। बस आप लोगों का सपोर्ट और प्यार मुझे ऐसे ही मिलता रहे, और आप लोग जब जैसे ही मुझे मोटिवेट करते हैं तो मुझे बहुत खुशी होती है। मैं कितना बताऊँ आपको, कितना खुश होता हूँ मैं जब आप लोगों के अच्छे अच्छे मीठे मीठे कमेंट आते हैं, ठीक है। तो पहला हम लोगों का दोस्तों प्रमुख नेशनल पार्क में काजीरंगा नेशनल पार्क बहुत ही प्रसिद्ध है। दूसरा हो जाएगा मानस नेशनल पार्क हो जाएगा, और तीसरा क्या हो जाएगा नमेरी हो जाएगा। इसको दोस्तों नेमरी भी कहीं कहीं नमेरी मिलेगा, नेमरी भी है, ठीक है, नेमरी एक ही बात है, नेमरी नेशनल पार्क हो जाएगा। फिर डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क हो जाएगा, फिर राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क हो जाएगा, देहिंग पटकाई हो जाएगा, रायमोना हो जाएगा। तो कौन कौन से दोस्तों हो जाएंगे आप सभी लोग जानते हैं, काजीरंगा, मानस, नमेरी, रायमोना, डिब्रूगढ़ी, और ये सारे जो हमारे असम के हैं, रायमोना, देहिंग पटकाई, राजीव गांधी, डिब्रू सैखोवा, नेमेरी, मानस तथा काजीरंगा। तो दोस्तों असम के बारे में मेरे ख्याल से मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि पूछे जाते हैं एग्जाम में मैंने आपको करवा दिए हैं। तो आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट अगर साफ दिख जाए तो ले सकते हैं। मैं लट को थोड़ा सा किनारे रख देता हूँ, तो मैंने यहाँ पे इसे रख दिया है, आप लोग लिख लीजिए। फिर इसके बाद हम लोग जो कमेंट आए हैं तो कमेंट डिस्कशन करेंगे। तो अब इसके बाद दोस्तों कमेंट देख लेते हैं जो कैंडिडेट्स के इतने सारे प्यार भरे कमेंट हैं। तो पहले कमेंट हमारे मनीष यादव जी का है, तो आपको नमस्कार एवं प्रणाम मेरे भाई, कहा है सुपर, तो बहुत बहुत धन्यवाद। फिर हमारे इसके बाद कृष्णकांत कहते हैं आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, लव you sir, एक दिन आप इस दुनिया के सुपर टीचर बन जाओगे, लव you sir, आपको सादर प्रणाम। तो प्रणाम भैया आपको बहुत बहुत लव you, आपको आपने इतना सारा प्यार दिया, अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं। फिर इसके बाद अरविंद कुमार हैं हमारे, तो कह रहे हैं मेरा हंड्रेड परसेंट सपोर्ट रहेगा, जय निषाद राज। तो जय निषाद राज भाई, बस इसी सपोर्ट और प्यार की आवश्यकता है मुझे। फिर इसके बाद अनुराग बाबा ब्लॉग कहते हैं, तो दोस्तों इनका कहना क्या है कि भगवान खुश रखे आपको, ज़रूर आगे जाओगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद भैया हमारे अनुराग बाबा ब्लॉग जी, बहुत बहुत आपको लव you, आप, आप लोगों ने इतने अच्छे कमेंट किए। फिर राजेंद्र प्रसाद कहते हैं वेरी नाइस, वेरी नाइस भैया, तो बहुत बहुत thank you भैया आप लोगों का इस सपोर्ट के लिए। मैं इतना खुश होता हूँ आप लोगों के इस अच्छे अच्छे कमेंट से कि मैं क्या बताऊँ आपको। फिर इसके बाद हमारे कहते हैं सुभाष टोडीवान, क्या सुभाष टोडीवान जी कहते हैं मस्त भाई लगे रहो मस्त, thank you भैया, बस इसी तरह जुड़े रहें हमसे। फिर नेक्स्ट कमेंट है हमारा शोभिंद्र पोसवाल, शोभिंद्र पोसवाल कहते हैं गुड भैया आपको एक दिन सफलता ज़रूर मिलेगी। तो भैया धन्यवाद आपको, अगर आप लोगों का प्यार ऐसे रहा तो हाँ मुझे कॉन्फिडेंस आ जाता है, मुझे मोटिवेशन मिल जाता है आपसे कि मुझे सफलता ज़रूर मिलेगी आप लोगों के प्यार से। फिर सूरज गंगवार कहते हैं हम आपके साथ हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। फिर इसके बाद हरिजीत कहते हैं रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक करना बैठ मेरे भाई, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आप लोगों ने इतनी अच्छी यहाँ पे मोटिवेशन शायर लिखी। फिर जीतू क्लब टुन कह रहे हैं दोस्त सच में बहुत कुछ करोगे आगे, लव you bro. तो लव you भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। फिर इसके बाद प्रिंस कुमार कह रहे हैं क्या बात है भाई, तो बहुत बहुत thank you Prince जी। फिर शर्मा रानी शर्मा रा, सानी कह रहे हैं हम हक पिन मंजिल जमा, हाँ कह रहे हैं कि मंजिल ज़रूर मिलेगी आपको, हमारे शर्मा सानी जी कह रहे हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद। फिर इसके बाद पवन कुमार कह रहे हैं प्रणाम भैया, मैं आपका छोटा भाई, तो प्रणाम भैया, बहुत बहुत thank you आपको इस प्यार के लिए। फिर इसके बाद नेवर स्टॉप ब्लॉक कह रहे हैं नाइस सर, तो thank you भैया आपको। फिर इसके बाद गुल्लर टाइगर चैनल कह रहे हैं कि मेरा नाम हंसराज बैनसाला गुज्जर है, तो हमारे भैया हंसराज बैनसाला गुज्जर जी का कमेंट है ये। फिर इसके बाद सरोज सरोज कह रहे हैं प्रणाम भैया, आग लगा देंगे, तो हाँ दोस्त अगर आप लोग इसी तरह प्यार देते रहें तो ज़रूर आग लगा देंगे। फिर इसके बाद सुरेंद्र यादव कह रहे हैं वेरी नाइस वीडियो, अयोध्या से हूँ, तो हाँ भैया बहुत बहुत अच्छी बात है क्योंकि मैंने अयोध्या का नाम कर लिया था, ठीक है। फिर क्योंकि अब राम की जन्मभूमि है अयोध्या, तो आप लोगों को मेरे लिए भी कुछ भगवान राम से मांग लेना है। फिर इसके बाद सिम सि, हमारे जो सिमतक रा, रावत कह रहे हैं फुल सपोर्ट है भैया, तो बहुत बहुत thank you आपको। फिर इसके बाद बामन सुपर स्टार कह रहे हैं हम एक दिन बहुत हाँ।
आप एक दिन बहुत ऊंचाई तक जाओगे भाई। तो बहुत बहुत थैंक यू आप सभी के इस प्यार के लिए। और दोस्तों इसी तरह आप लोगों को मीठे मीठे कमेंट करते रहना है। और आप लोग जानते हैं मैं डेली रेगुलर एक क्लास आप लोगों को देता हूं, जो भी मतलब आप, आप लोगों के लिए स्पेशल, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके हम एक एक राज्य डेली कवर करेंगे। बस आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करिए। मैं जानता हूँ आप, आप लोगों को सारे कुछ क्वेश्चन आते हैं जो मैं पढ़ाता हूँ आपको आते हैं, क्योंकि हमारे साथ हमें गर्व होता है कि हमारे साथ ब्रिलियंट स्टूडेंट यानी होशियार स्टूडेंट जुड़े हैं, साथी जुड़े हैं, भाई जुड़े हैं अपने, ठीक है। तो अच्छी बात है, बस आप लोगों को मेरे लिए वॉच करना है, देखना है, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, क्योंकि आप लोग की सपोर्ट से आप लोग अगर चाहेंगे तो एक लाख तो कुछ नहीं होता दोस्तों, एक लाख सब्सक्राइबर कुछ नहीं होता। अगर अगर आप लोगों ने चाह लिया तो एक दिन में एक लाख करवा देंगे, मुझे विश्वास है। लेकिन बस यही इसी तरह जुड़े रहें, प्यार देते रहें। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक। और दोस्तों आप लोग सर्च करके भी मेरा वीडियो देख सकते हैं, dehati master prakash yadav, दोस्तों सर्च में वीडियो आ जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद सभी को, नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद, राम राम, राधे राधे।